देख के नहीं कर सकते हैं कि यह रेस्टोरेंट का नहीं है क्या आपके भी रेस्टोरेंट इस्टाइल फ्राई राइस नहीं बनते हैं दोस्तों देखे कितने खिले खिले और टेस्टी लग रहे हैं और कलर कम्या जादा आप कर सकते हूं मैंने वाइट कलर रखा है दोस्तों इसके लिए देखिए चावल आपको अच्छी क्वालिटी का बास्मती राइस लेना है देख लिजे और इसे हमें दो तीन वार अच्छी तरह धूल लेना है और धूल के कम से कम 20-25 मिनट इसको रेश्ट होने के लिए रख देंगे अच्छी तरह वाले साफ कर लेते हैं बहुत ही टेस्टी बनाएंगे फ्राइ राइस दोस्तों कि आप देखते ही बनाओगे और इतने चवरदस्त आपके बनेंगे कि आपको रेश्टोरेंट में खर्चे करने की ज़्यादा ज़र्वत नहीं है और जो लोग नहीं चापाते ह हो भी फ्राइ रैस असानी से घर पे बना लेते हैं हम तब तक चावल को फुलने के लिए डाल देते हैं दोस्तों ले लेते हैं कुछ सबजी है हाँ देखे सबजीों को हमने काट लिया है एक कप सिमल्ला मिर्च साहँ है और पतिले में एट्टी परसेंट तक रैस को पका ल तो सभी को आता है वीडियो को लंबा नहीं करते हैं तो देखे है राइस पका लिए हैं और इसी तरीके से निकालकी और इसी फैल आके रख दीजिएगा इस तरीके पे आप मोटे तले का फैला हुआ कडाही लीजेगा आपके पास चाइनेज कडाही है तो भी ले सकते हैं और इसमें इसको हम गरम होने देते हैं और इसमें अभी दो चम्मच तेल डाल रही हूं दोस्तों लेकिन ये तेल साड़ा मैं निकाल लूँगी इसे कडाही को फैल पह इसलिए आप लोग परिशान मत होईएगा कि मैं तेल ज्यादा रखी हूं तेल को मैं निकाल लेती हूं और पहले अच्छी तरह इसको सेट कर लेंगे पूरा में फैलाएंगे दोस्तों और थोड़ा ही तेल रखेंगे तो देखे तेल को मैंने थोड़ा निकाल लिया है आप जरुवत के हिसाब से कमिया ज्यादा कर सकते हैं तो यहाँ पे डाला है मने लहसन हरी मेर्च इसको और सबजियों को हमें पकाना नहीं है दोस्तों थोड़े थोड़े सौटे करना है अब यह हरे प्याज का वाइट व ला लेती हूं अब गाजर रखोंगे दोस्तों गाजर पकने में सिनला मिर्च के हिसाब से थोड़ा ज्यादा टाइम लगता है तो इसलिए गाजर पहले डाल लिये हैं और हाइफ लेम पे हम सभी चीजों को टॉस्ट करेंगे तो एक से डिर मिनट गाजर को भी भून लिया है फिर हमने सिनला मिर्च भी एड़ कर दिया है आप यहाँ पे बिन्स भी डाल सकते हो देखिए कराही को बगहर लगाने से होता क्या है दोस्तों कि यह कुछ भी आपके चितनेंगे नहीं अब यह वाइट वाला जो उपर का प्याज का हिस्टा होता है और हरा प्याज भी एक कप आप दोस्तों एक प्याज ही काटोगे तो बहुत सारे हो जाएंगे तो एक प्याज पूरा अब आपको अगर कलर डार्क चाहिए दोस्तों तो यहाँ पे एक बड़ा चमच डार्क सोया सॉस इस्तमाल कर सकते लेकिन मुझे नहीं चाहिए हम लोगों को कलर वाइट राइस वाइट रहेगा तो चाहिए तो मैं आधा चमच डार्क सोया सॉस और आधा चमच विनीगर का इस्तमाल कर रही हूँ आप इसकी क्वाइटिटी कम या ज्यादा कर सकते हैं स्वादन सार नमक दोस्तों आप इस तरीके से जरी बना के देखिएगा और हमें बताइएगा कि आपके फ्राइड राइस कैसे बने हैं और रेसिपी पसंदा है तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों और फैमिली के साथ सेर कीजिएगा दोस्तों तो देखिए अब हमने इस तो या सॉस का इस्तमाल कर चकते हो लेकिन हमने दोस्तों मंचुरियन बनाया है तो उसके साथ खाने के लिए यह फ्राइड आइस बना रहे हैं मैंने आप लोगों के साथ मंचुरियन की रेसिपी शेयर किया है दोस्तों तो यह फ्राइड आइस के साथ बहुत ही टेस्टी तो देखिए लग रहे हैं न जबर्दस्त और चलिए गर्मा गर्म मंचुरियन के साथ सर्व करते हैं रेस्पी पसंद आते लाइक कमें सब्सक्राइब कीजिएगा मिलते हैं दोस्तों इससे भी अच्छी रेस्पी के साथ थांक्स पर वोचिएंग